अब आपको दिखाएंगे देड़ सो गाव देड़ सो खबरें डूंगरपूर के सीमलवाडा में भाशपा की जनाकरोश यात्रा निकली जहाँ पर नुकर सभाओं और बैठकों में भाशपा वक्ताओं ने कॉंग्रेस पर निशाना साधा डूंगरपूर के 84 में कॉंग्रेस की और से निकाली जहाँ रही वागड जोडो यात्रा जहां पर जैमत्री डॉक्र शंकर यादवने कॉंग्रेस सरकार की उपलबधियों को गिनाया कॉंग्रेस की वागड जोडो यात्रा डुंगरपूर के आसपूर में भामश्याहा के स्विमल जैन परिवार की और से लगाई गई सार्जनिक प्याओ कशुबारम हुआ आसपूर तसिलदार और सी आई ने प्याओ कशुबारम किया डुंगरपूर के बिचे वाड़ा में प्रधान देवराम रोत की कारियाले के दो साल पूण हुए कारियाले पूण होने पर पंचा समीती में अभिनंदन समारो आयवजित हुआ डुंगरपूर के सालबा थाना पूलिस ने नांदली आहाडा गाओं में दबिश्टी पूलिस में एक धाबी परव्या दूरूप से शराब परोस्ती हुए धाबस अंचाला को गिरफ्तार किया सावला थाना पूलिस के कारिवाई रामगर शेखावटी के उद्योगिक छित्र में असली हैंडी क्राफ्ट में अच्रानक आग लग गई लाखों कास्माल जल कर खाक हो गया तिन गंटे की कड़ी मशकत के बाद आग पर खाबू पाया गया पास्वाडा के बोर्खडी गाओं में कार और ओटर की टकर हो गई हास्ते में आट च्राला की माथ हो गई य कार में सवार दो लोग खायल हो गई बास्वाडा के गनोडा गाउं में रोडिज बस नेर बाइक को टकर मार्दी हास्ती में बाइक सवारे की युवक की मौत हो गई पॉलस ने शाव का पोस्ट मार्टन करवाया बेंगु में खरड़ी गाउं में श्रीमत भगवत कथा की चलते प्रतिदिन श्रधालू की संख्या बढ़ रही है राजवरा के मुखाविंद्र में संगीत में बतादे की संगीत में कथा कायोजन हुआ जोदपुर के बाप में पट्टा आविधनों का निश्पक्षन निस्तारण नहीं और समीती मुख्याले समक्ष दलित नेता अनोपाराम में घुवाल के नितुर्त में धरना शुरू किया गया बास्वाडा के बढगाओं गाओं में गुजर रही नहर में केमिकल युक्त पानी ग्रामेडों ने प्रशाशन को अवगत कराया प्रशाशन अधिकारी ने पानी का सैंपा लिया पुलिस ने बेंगू के चंदा खेडी में हाथ में तलवार लेकर लोगों में भैपादा करें कि युवा को ग्रफतार किया अलवर से अपरण किये गए बोरिंग एजिंटों को बेंगू पुलिस ने डिटेन किया बोरिंग मशीन समेत दो संदिक्द लोगों को हिरासत मिलि के नीचला घाटला गाउं में एक यूवक ने अपनी गर्दन परचाकों से चार वार कर दिया और यूवक की हालत गंफीर बताई जा रहे हैं घायल को उदैपुर रैफर किया गया संभुपर अधाना पुलस ने नाखेबंदी के दरान कार से एक क्विंटल 81 किलो गांजा जर्जब्त किया बासवडा के आंजिना गाउं में भाश्पे की जना क्रोश रैली पहुँची जहां पर विधायक लाश मीडा ने गरामिनों को संबोधित कर कॉंग्रेस सरकार के खिलाफ जुमकर विरोध किया जोदपुर के फलाओदी विधायक मास्टर पबराम विस्नोई बाप छेत्र की दोरे पर रहे उन्होंने कई शोक सभाओं में शुरकत कर शोक संतप्त परिवारों को सांतम ना दी भारते किसान संकेत अद्वधान में किसान गरजिना रैली को लेकर पत्रकार वारता का आयवजिन हुआ उन्हेस दसंबर को जले के सैक्डों किसान जाएंगे दिल्ली रासमन कलेक्चर निलाभ सकसेन के अद्वधा में कलेक्टर कार्याले में समिक्षब बैठक का अइखजिन हुआ बैठक में कलेक्टर ने वेभिन वे भागों की कारे योजनाओं की बारे में बताया रासमन नगर परिशस अबापती अशोक टांक ने अपने जनल दिवस पर द्वार का धीश और चार भुजा नात मंदर के दर्शन किये इस दोरान मंदर के समस्याओं का सामना भी किया गया पितोर गड़ के शंबूपुरा में अल्ट्रो टेक्स सेमेंट की गतीविद्यों से परिशान किस्तानों ने जला कलेक्टर को सौपा गया पन सीकर के दाता रामगर्थाना पुलस ने लाखों रुपए हड़ अपने के मामली में आरोपी को गरफतार किया है पुलस आरोपी से पूछ ताश कर रही है ब्यावर पुलस रामपुरा मिवात्यान गाउं में बलमा देवी हत्याकान का खुलासा कर दिया पुलस ने मामले में तीन लोगों को गरफतार किया पिपाड में के शादी में पोहँचे भाजपा युवा मोर्चाद्यक्ष सीपी मरोठिया की बाइक चोड़ी हो गई मरोठिया द्वारा पिपाड थाने में रिपोर्ट दर्श कराई गई अजमेर के सर्वार में पूर्व संसाद्य सच्चिव शत्रुगन गौतम ने एक गाउमों में आयुजित कारिक्रम भाग लिया हंस राज कोरवाल के शोक संत्रिप्त परिवार को धंडस बन्दाया अजमेर के सर्वार में भाश्पा की रास्टो एंबंती डॉक्टर अलका गुर्जन ने सरकार की जन विरोधी नितियों के खिलाफ अल्का गुर्जन ने विरोध किया पावडी के कास्टी गाओं में बाएक की टकर से एक युवक खायलो गया पुलिस में मामले दर्च कर जान शुरूपी रामपचयात ठीकराना मेदरानता निवासियों ने गाओं के ही कुछ लोगों पर पुष्टैनी आवासे जमी से बेदखल करने की धंकी दी वही लोग ने परिशान हुने का आरोप भी लगाया धरियावद मुख्याले को नगरपाली का बनाए पांच मैने बीचुके हैं लेकिन वेवस्थाओं के नापर यहां पंच्चयात की सुविधाय भी नहीं मिल पा रहे हैं विलारा बजलीघर में सेकडो ट्रांस्पार्मर खराब पड़े हैं भोगताओं को समय पर नहीं मिल पा रहा है ट्रांसपार्मर और अधिकारी ध्यान नहीं दे रहे बिलाडा समेत आसपास गावों में लगतार हो रहे है बाईक चोरी भगासनी गावों से बाईक चोरी हो गई पुलस नमाम लदर्श का जांश शुरू की इन नॉन सेटी में ज्वाटर समाज का समयक विभासमेलन और सामोहिक विभासमेलन की तैयारियों को लेका ज्वाटर समाज की बैठा कायोजित की गई प्यावर के ग्रामिन शित्र भी जनाकरोश यात्रा का आगाज हुआ शहर के उदैपुर रोड से ब्रह्मनंद धाम से यात्रा की शुरुवात हुई पूर्व मंत्रे श्रीचंदर किरपलाने के नितरत में भाशपा के जनाकरोश यात्र रतर ने आठरोए दिन विभफे नगावों का दौरा किया प्रतावगड में पिछले नौ महीने के बखाया वेतन का हुकतान करवानी और अणुभव प्रमाणपत्र ज़ारी करने की मांग, मांग को लेका नर्सिंग कर्मी उने कलेक्टर को ग्यापन सौपा। नर्सिंग कर्मी उने कलेक्टर को ग्यापन सौपा। स्वरूप देवी चौधरी नी लाखो रोपे की विकास कार्यों का लोकारपन किया। इस जोरान पंचा समीती सदस से भारती चौधरी मी मौझूद रही। कौंगे सरकार के खिलाब भाश्पा की और से निकाली जोरी जनाक रोश्रेली, बाडमेर के, कुंडला, मगने की धांडी और चवा समेत कई इलाकों में पहुंची यात्रा। दोदे के मौझमा बाद में सड़ाखा निर्मान कार्य शुरू और लोगों को आवजाही सुगम होगी। पर्वती नदी पर बनी रपट शतिग्रश्त होने से वहन चाला को को परिशानी हो रही है, जिसके कारण दुरघटना का बना रहता है खत्रा। संभागे अयुक्तो निरश के पवण पहुंचे नोखा और अपना घर आश्रम का किया विजिट सेवा साथियों के सेवा देख कर पवण प्रभावित हुए गाउं में चौदरी देवी लाल आइब्रेरी काफी अवलोकन किया। करॉली से सेक्डू खारिकर्ता भारे जुड़ो यात्रा में पहुंचे इस दोरान खिरपाल सिंग मीडा ने राखुल गांधी के साथ पद यात्रा में भाग लिया। इंडॉन सिटी के कई कलॉनियों में दूशित पानी से लोगों को बता देख कि दो लोगों की मात हुगए लोगों ने दोशी के खिला सक्त कारेवाई की मांग उठाई है। अट्रू के परवती बांध में नहीं हो रहा मरमत कारे से चोईवे भाग के अंदेखी के कारण नहर की हालत जरजर व्यर्थ ही बहराय पानी। इंडान के सरोट में श्री राम कथा का शुबारम हुआ इस दोरान महिलाओं ने कलश यातर अभी निकाले जिसमें सेक्डू किस संख्या में श्रधालू मौजूद रहे। कस्बधाना में भाषपा कारे करताओं ने थाने का गेराव कर प्रिदर्शन किया पोलर्स पर भाषपा कारे करताओं के खिलाफ जूटी कारेवाई करने का आरूप लगाया। अनुवनगर टाउन के वैपान मंडल सिक्षा समीती में आउजित पदादिकारियों का शपतगर्ण कारेकरम समीती अध्यक्ष समेत पूरी कारेकरनी को शपत दिलाई गई। अलवर शहर की पेजलव शक्ता पूरी करेगा सीली शेड अलवर शहर के लिए शीली शेड जील में 100 MCFT पानी आरक्षित जल संसादन विभागने दी मन्जूरी। गोविंद गड नगर पालिका में प्रतिदिन सुरों की अग्यात बिमारियों की चलते हो रही है मौत प्रशासन समस्या से बेखबर हैं इस महिने में सैक्रों सुरों की हो चुके मौत। अजमेर के ब्यावर में निशल का आखों की जाँच की गई अठासी व्यक्तियों के आखों की जाँच का निशल का परामर्षक दिया गया। को बद्पू के चलते मंदर जानी में हो रही परिश्टानी। केरवाड विधायक डॉक्टर दयाराम परामर ने राज के प्रात्मिक विधाले गोहा वाडा में खेलकुर्ट प्रत्योगिता का शुबाराम किया इस मौके पर कई गणमाने लोग मौजूद रहे। गंगापर पुलिस के अनूठी पहल थाने में खारिरत में स्मे खाना बनाने वाले प्यारशंद गाडरी की बेटी की शादी में थाना प्रभारी राजुराम वलासिया शिवरती गाउं पहुंचे। सहाडा तैसिल शित्र में चल रही जनाक रोश यात्रा पददिकारियों ने जनाक रोश यात्रा का स्वागत के नुकट सभाओ का आयोजन कर आमजन को जागरुख किया गया। नोखा में रेप के आरोपी को जिसरार्स पुलिस विगरफतार किया फोटो वीडियो वारल करने की धमकी देरा था आरोपी। चापुरा, फूलियां कला में जनाक रोश यात्रा निकाले गए। गाओं में एक किसान को जरीली कीडे ने काटा और कीडे की काटने से किसान की मौथ हो गई। पतैगड के आदर्श विद्या मंदर माधिमेक में निश्रक नेतर जांश शिवर का आयोजन किया गया, 28 मरीजों का निश्रक नेतर जांश की गई। दोली के सबसे बड़े सी अस्पताल की हालात देनी होगे। अस्पताल में महिला वाट में बैड पर गद्दे नहीं है, पीने का पानी तक उपलब्द नहीं है। मोहंगर्ड में यूरिया की भारी किलत के चलते क्रैविक्रिया समीती ने किया यूरिया का वित्रण। जैसलमेर के नौक में सभी हैंड पंप खराब है, ग्रामणों की मांग है कि जल हैंड पंप ठीक करवाए जाए। प्रासमन के आमेट में धर्म प्रिचारक द्वारा रामलीला चल रही है, रामलीला में मुनी आगमन ताड़का का वद का मंचंग किया गया। दौसा के नांगल प्यारिवास में रावुल गांधी की भारजोडो यात्रा के लिए बनाये गए ठेरावस्तल कलेक्टर कमर चौधरी ने पहुशकर जायजा लिया। रोड़ज के मुख्य प्रबंदक विश्राम मेना दौसा के महवा पहुशे, जहां पर मीड़ा ने करमचारियों को यात्रों की सुविधाओं को लेकर श्रमिकों को दिशाने देश दिये। महवा के खोरी गाओं में करंट लगने से किसान की मौतों गई, पुलस ने पूस्पार्टन की बार्षवकर परजणों को सुपोर्ट किया। चुरू में गरजना रैली ने दिल्ली चलो को लेकर प्रेसवारता, संके, जलद्यक्ष, मुकेश, रामपुरा ने कहाया कि किसान आत्मक्या इसलिए करहें क्योंके फसल के दाम 50 साल में केवल 30 गुना बड़े हैं। कैथुन में भाषपा ने निकाली जनाक्रोश यात्रा, विभी नगावों में जनाक्रोश यात्रा निकाली गई, यात्रा का लोग उन्हें पुष्परवर्शा से स्वागत किया। करोली के माशी तंगरिया मेजर नाक्रोश यात्रा पहुँचने पर रविंद्र सिंग यादा उन्हें लोगों का स्वागत किया लोगों को केंद्र सरकार की जन कल्यानकारी योजनाओं के बारे में बताया नागाओर के मेर्ता सिटी में पठाके की दुकान में अच्रनाका अग लगई हासी में गंभी रूप से जुच से चार युवक दुकान मालेक सत्तार मुहम्मद की इलाच के दौरान मौत हो गई सपोर्टर ने निर्माणकारे के दौरान साट से सत्तर फीट तूटी नाली लोगों ने निर्माणकारे पर चुंता जताई नागाओर की नाडुनूमी नीलगाए को बचाने के चक्कर में हुआ हासा हासी में वाइक सवार की मौत हो गई पॉलस में पोस्मार्टम कराकर्शक को परजिनों को सौप दिया सीकर के श्रीमादोपुर में कमलेश कवर की स्मृती प्रुवेश द्वारा का लोकारपण किया गया व्यवासा पीठादीश्व डॉक्टर रागह चार्य ने लोकारपण किया कोटा के रामगज मंडी में वच्चों ने किया राज्यस्तरे प्रत्योगिता में मेडल जीता और पुरवर्ती बोहरा निजीता गोड मेडल पोटा के रामगल मंडी राज के महाविध्याले में N.S.U.I. खारे करताओं ने महाविध्याले का नाम महापुर्शों के नाम पर रखने की मांगी घाडे राव बस्टेंड पर किये गया तिकर्मन को लेक तैसिंदार के लाश इनानिया ने पुलस की मौजूदगी में हटाया मंडी गड में समाजिक अंकेशण के बाद ग्राम सभा में किये गया अंकेशण को पढ़कर सुनाया गया रामगड सी एसी पर नस्बंदी शिवर लगाया गया ओपरेशन कराने के लिए 58 रजिस्ट्रेशन हुए जिन में से 6 फॉर्म रिजट हो गए हैं 52 महिलाओं ने नस्बंदी ओपरेशन करवाया बिलवाडा के मंगरोप में लक्षकार समाज आम चुनाव हुआ करीब 700 से अधिक समाज बंदू के उपस्थिती में चुनाव कारिकरम प्रारब हुआ चोबो के सामवद इलाके में पैंथर आने से लोग दैशक में दूसरे दिन भी रेस्क्यू टीम पैंथर को नहीं पकड़ पाई दौसा के लाल सौट में भाश्पा की जनाकरोश यात्रा पहुँची जहां भाश्पाई उन्हें अपने उद्वोधन में कॉंग्रिस पर जंकर हमला बोला भाजपा की जनाकरोश यातरा धौलपुर के खोठी मंडल पहुंची यातरा की चौपाल लाल बासार में लगाई गई चुरुक के वीर तेजाजी भवन में सर्व समाज ने पुर्व आर सी एच ओक के निधन पर श्रधांजली सभा कायोजन किया प्रसुमील जान्दो को युवाओं का आदर्श बताया लोगों ने सिरोही के तलेटी में टेक्सी यूनियन के खारे करताओं ने विधायकों कि आपन स्वापकर विभिन मागों को रखा तारन अगर में साथ्यों राजपूरा गाओं में डेड महीने सिलापता किशोर कशाव शक्त विशत हालत में मिला ग्रामर्ण में आक्रोश है पुलिस की कारेश्याली को लेकर उठ़ने सवाल भाजपा दोरा प्रदेश कौने सरकार की नाखामियों को लेकर प्रदेश की सभी वधान सभा में जनाकरोश यात्रा निकाली जा रहे कारेकरताओं ने शापुरा में भी यात्रा निकाली आश्पा की जनाक्रोश यात्रा पशुराम मंदर से शुरो हुई जनाक्रोश यात्रा किरत के साथ उधायक रामलाश्वर्मा ने सरकार पनिशान असाथा सरोहे के चंदेला में एको सेंसिटिव जोन में धड़नले से अवैद निर्माण जारी प्रशाशन की मिली भगा से निर्माण हो रहा है धौलपुर में नारंदपुर थाना पुलस्ट ने हतियारों के सप्लायर को गिरफदार किया रोपी पिछले दो महीने से पराज जल रहा था जैपुर के चोमो में अधिकांश रोड़े हाईवे से होकर ही निकल रही है इसके चुलते मुसाफिरों को परिशानों का सामना करना पड़ रहा है सिरोई के देलदर में भाच पर आकरोश यात्रा निकाली गए विधायक समा राम गरासिया नहीं लिया भाग पोटा के मोई कला में खेतों में लहराती सरसों की फसल को देख कर किसानों के चेरों पर खुशी के भाव नज़र आ रहे है बेंगू में सकल जएन समाज के सम्मेद शिकर बचाओ देश व्यापी अहवान किया गया जएन समाज द्वारा मौन जुलूस निकाल कर महा महीम रास्टर पती प्रिधान मंत्री एवं मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन स्वापा गया ग्रामपचायत उदैपुरिया के परशुरा मंदिर से जनाकरोश यात्रा करत आज फिर शुरू होगा और इसके बाद जनाकरोश यात्रा ग्रामण इलाकों में रवाना होगी टोंके मालापुरा में 22 सवार युवक ने महिला की नत तोड़ कर फरार हो गया महिला ने मालापुरा खानी में दर्च कराया मुकद्मा चोमू के के यार मैमोरियल अस्पताल में डॉक्टरों के टीम एक महिला का ओपरेशन कर 18 किलो की गांट निकाली है टोंके टोडा राइसिंग में जनाकरो शियात्रा को लेकर भाजपा की बैटक चेदोसंबर को मालापुरा में समापन पर सभाकाय जन होगा दिली में अवज़त होने वाली रैली किसांसंग की रैली की तैयार या तेस प्रदेश मत्री ने किसानों से भाग लेने का अवान किया अट्रू में सडकों पर अधिक वहनों की चलने की कारण एक कारणाली मिज्वाफ पसी कड़ी मुशक्कत की बातकार को पहार निकाला गया सिरोही के माउंट आबो में भाश्पा की जनाकरोश यातरा निकली सांसा देवी जी पटेल वधाया का समा राम गरासिया ने निकालिया भाग गुरू ने 35 साल की यूवति के साथ नशिली पदार्थ मिला का दुशकर्म किया रतंगड के वौर्ड नमबर 40 के आश्रम के महंत मस्त गिरी पर दुशकर्म का आरूप लगा है गुजरात में बाबा राम दीव जी के नव निर्मित मंदर का प्रांग प्रसिस्ठा समारू आयुजित किया गया जिसका पोस्टर विमोचन किया गया जैसल मिर के मुख्य चौराहे पर याताया तनियमों के उलंगन करने पर पांच वहानों के चौलान काटे दुपईया वहां समेत अन्य की संग सगन जाचकर पांच वहानों के चौलान काटे थाना अधिकारी सुमेर सिंग मेदी जानकारी उहनगड कस्बे में हाज विवाजी फकीर किस्मरती में चौल रही क्रिकेट प्रत्योगिता केके संस बनी विजेता वहीं बासन फीर रही उपवेजेता जाट सेव समीती मालपुरा की नव निर्वाचित कारेकार्णी का शपत ग्रेंड समरो अती थी उने नव निर्वाचित कारेकार्णी को दिलाई शपत राजके भीवराव अम्बेडकर छात्रवास में पूर्व अध्यक्ष स्वर्गे आत्मा राम गर्गी की सत्रवी पुनेति थी पर कारिकरम कायोजन किया गया जुझनों के सही कला गाओं की सरकारे स्कूल में सैंक्त निदेशक पत्राम सिंग कला काला ने बच्चों को ड्रिस वितरत किये नोखा कस्वे में श्विस्टंत पीपा शत्रे समाज के बैटा कब भीकम च्वंद गोयल सरसम्मती से अध्यक्ष निर्वाचत किये गए ने अध्यक्ष का माला पैना कर सुवागत किया गया दोसा के भोपुर गाउं में पिछले दिनों हुई चोरी के मामले को लेकर खुलासी की मांग को लेकर ग्रामडु ने डिप्टी एस्पी को ग्यापन सॉप कर तोड़ी के खुलासी की मांग की राजस्तान राजय कारेकारणी के वेठकाय जन हुआ, मोल सिंग राथोर चेर्मन राजस्तान राजय शाखा की अधिव्शता में किया गया जसल मेर लाथी में समाजय कारेकरता चंदन सिंग भाठी के नितरतु में ग्रामडों ने सफाई अभ्यान चला कर पशुक कुंड को साफ सत्रा किया करीब दो घंटे तक सफाई अभ्यान चला श्री डूंगरगड में चाय के खोकी में देर रात आँख लगई आँख लगने से सलिंडर पट गया नैशल हाईवे 11 बिगगा गाउं की घटना आरपील प्रीमियर लीग का शाहपुरा के रहड में हुआ शुबारम आसफास के गाउंवों से साटी में भाग ले रे भाशबाग की जन आपरोश यात्रा का आज समापन होगा यात्रा आज भी ग्रामण इलाकों में कई जगाओ पर जाएगी चोमो पुलस ने यातायात नेमों का पाला नहीं करने वाले वहां चालकों की खिलाफ अभ्यान की शुरुआत की राश के महवध्याले में एक दिवस से एननेस शिवर का एजन हुआ जिसमें स्वें सेवी काउं द्वारा शपत गहन करते हुए श्रंदान कारे की शुरुआत की गई चोहटन पुलिस ने 24 गंटी में वाइक चोर को ग्रफदार किया पूश्टाच में आरोपी पांच और ने वाइक को चुराना उसने को बूलिया है शर्टल्थाना पुलिस ने नाबाले के साथ रेप और जबरन शादे करने के आरोपी को ग्रफदार किया नागाउर के रियवन्णी में खार्याले के सभा घार में अधिकारी गौजशंकर शर्मा द्वारा रासव कर्मियों की बैठा कायोजन किया गया इम्राना में आगया तो वाहनी साइकल सवार को टकर मार दी साइकल सवार की अस्पताल में उचार के दौरान मौथ हो गई शेपर बड़ोग में अफीन की पसल को नार्कोटिक्स वेफाग द्वारा नस्ट कराया जा रहा है जिससे किसानों में रोश व्याप्त है अनागाजी में जन आकरोश रैली में दिख रहा है आकरोश आसपास में लड़ रहे कारेकरता पार्टी में अपना वर्चस व बढ़ाने को लेकर रोजाना सामने आ रहा है विवाद जालावाड में सर्दी जमकर कहर बरपा रही है नियुंतम तापमान 10 डिग्री से नीचो चलागी है असपताल में सर्दी जो काम से जुड़े मरीजों के संख्या में रोजाना इज़ा पा हो रहा है असे के साथ इस बुलेटिन में देश प्रदेश की तमामा आम खवरों के लिए देख तरही है